हेलो गेमर्स, आज हम अपने Minecraft पॉकेट एडिशन में अनलिमिटेड iron farm बनाने वाले हैं। अगर आपको भी अपने Minecraft पॉकेट एडिशन में अनलिमिटेड iron farm बनाना है तो इस वीडियो को लास्ट तक देखो। और हाँ, आज जो हम iron farm बनाने वाले हैं ये 100 नहीं बल्कि 200% वर्किंग है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर चार स्टोन ब्लॉक लगाने हैं। इसके बाद आपको चारों तरफ इसके तीन तीन स्टोन ब्लॉक्स लगाने होंगे कुछ इस तरह से, जैसे कि मैं लगा रहा हूँ। ध्यान से देखना इस सभी प्रोसेस को। तो यहाँ पर आपका कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर बन जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर सभी में स्टोन लगाकर इस पूरे एरिया को कवर कर देना है। आपको इस फार्म को बनाते हुए एक बात का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होगा, वो बात यह है कि आपको अपने इस फार्म को जो है विलेज से दूर बनाना होगा। इसके आसपास में कोई भी विलेज नहीं होना चाहिए, वरना ये फार्म वर्क नहीं करेगा। तो ये इतनी ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम भी नहीं है, आपको सिर्फ इस फार्म को विलेज से दूर बनाना है। हमारा ये फार्म 1.20 प्लस जितने भी वर्जन है Minecraft पॉकेट एडिशन के, उन सभी में काम करेगा, उन सभी में वर्क करेगा। और हाँ देखो, इस तरह का आप यहाँ पर स्ट्रक्चर बना लेंगे। इसके बाद आपको चारों तरफ यहाँ पर स्टोन लगाने हैं। चारों साइड में स्टोन लगाने के बाद अब आपको बेड की ज़रूरत होगी। एक साइड में स्टोन रह गया है, ओके, मैंने यहाँ पर भी स्टोन लगा दिया। अब आपको चारों साइड में बेड लगाने हैं कुछ इस तरह से। दो बेड आप यहाँ पर लगाएंगे, दो बेड यहाँ पर लगाएंगे, दो बेड यहाँ पर लगाएंगे और इसी तरह से दो बेड यहाँ पर लगाएंगे। तो यहाँ पर हमारे टोटल आठ बेड लग चुके हैं, लेकिन हमें यहाँ पर ट्वेंटी बेड लगाने हैं। तो आप क्या करेंगे, एक बेड यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर भी लगाएंगे। इसके बाद आप एक बेड यहाँ, एक यहाँ और एक यहाँ और यहाँ और यहाँ पर भी लगाएंगे। तो टोटल यहाँ पर हमारे 18 बेड लग चुके हैं, लेकिन अभी भी हमें दो बेड और लगाने हैं। इसके लिए आप क्या करेंगे, एक बेड यहाँ पर लगाएंगे और दूसरा बेड यहाँ पर लगाएंगे। टोटल यहाँ पर हमारे 20 बेड्स लग चुके हैं। तो यहाँ पर आपको 20 बेड लगाने हैं और यहाँ पर बीच में थोड़ा सा गैप रह जाएगा। इसके बाद आपको स्टोन ब्लॉक लेने हैं और इस पूरे एरिया को कवर कर देना है। आप ग्लास ब्लॉक्स को यहाँ पर चारों साइड में एक वॉल टाइप बनाकर लगा देंगे। कुछ इस तरह से आप वॉल टाइप बना के चारों तरफ से दो दो स्टोन ग्लास ब्लॉक्स को लगाएंगे। चारों साइड में ग्लास ब्लॉक्स लगाने के बाद अब आपको यहाँ पर विलेजर्स को लाना है। तो यहाँ पर मैं क्रिएटिव में करके खेल रहा हूँ ताकि आपको आसानी से दिखा सकूँ, लेकिन आपको यहाँ पर विलेजर्स को लाने के लिए कोई जुगाड़ लगाना पड़ेगा अगर आप सर्वाइवल में इस फार्म को बना रहे हैं। तो यहाँ पर टोटल हमें ट्वेंटी विलेजर्स को स्पॉन कराना है। यहाँ पर मैंने टोटल ट्वेंटी विलेजर्स को स्पॉन करा दिया है, लेकिन यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना होगा, अगर ग्रीन कोट वाला विलेजर यहाँ पर स्पॉन हो जाता है या आप उसको लेकर आते हैं तो ये फार्म वर्क नहीं करेगा, because वो विलेजर जो है जॉब नहीं पकड़ता है, जॉब नहीं लेता है, इस वजह से ये आयरन गोलम को स्पॉन नहीं करा पाता है। और अगर वो आयरन गोलम को स्पॉन नहीं करा पाएगा तो यहाँ पर हम हमारा iron farm बनेगा ही नहीं। ओके, इतना करने के बाद यहाँ पर आपको सभी जगह पर यानी यहाँ पर स्टोन ब्लॉक्स लगा देने हैं और इस स्टोन ब्लॉक से इस पूरे एरिया को कवर कर देना है। तो विलेजर्स वाले चैम्बर को स्टोन ब्लॉक से कवर करने के बाद यहाँ पर आपको चारों तरफ एक एक ब्लॉक्स और लगाना है। ओके, चारों साइड में एक एक ब्लॉक्स लगाने के बाद अब आपको यहाँ पर तीन तीन ब्लॉक्स इसके ऊपर लगाने हैं।
दो और एक तीन। इसी तरह से यहाँ पर आपको चारों तरफ से तीन तीन ब्लॉक लगाकर इसको पूरे को कवर कर देना है। तो यहाँ पर मैंने चारों तरफ से तीन तीन स्टोन ब्लॉक्स लगा दिए हैं और हमारा स्ट्रक्चर अभी जो कुछ इस तरह का दिखाई दे रहा है iron farm का। और हाँ, मैं आपको बता दूं, इस फार्म को बनाने के लिए किसी ज़ोंबी वगैरह की कोई ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है, ये फार्म हमारा ऐसे ही वर्क करेगा। तो इसके बाद यहाँ पर आपको स्लैब्स लगानी होगी चारों तरफ। तो देखो स्लैब्स आप कैसी भी लगा सकते हैं, किसी भी कलर के लगा सकते हैं, बस यहाँ पर आपको चारों साइड में जो है स्लैब्स लगानी है। और स्लैब्स आपको इसलिए लगानी है बिकॉज अगर आप स्लैब्स नहीं लगाएंगे तो आयरन गोलम बाहर स्पॉन हो जाएंगे, हमारे किलिंग चैम्बर में आयरन गोलम स्पॉन नहीं हो पाएंगे। ऑल राइट, यहाँ पर मैंने चारों तरफ स्लैब्स लगा दी हैं। अब मुझे यहाँ पर नीचे आना है और नीचे आने के बाद मैं क्या करूँगा, दो एक स्टोन ब्लॉक यहाँ लगाऊंगा और दूसरा स्टोन ब्लॉक मैं यहाँ पर लगाऊंगा। इतना करने के बाद हमें क्या करना है, देखो इसके सामने ही, बिल्कुल इसके सामने ही जो है यहाँ पर बीच में जो हमारे जो ब्लॉक दिखाई दे रहा है, इस वाले ब्लॉक को हमें तोड़ना होगा। इस ब्लॉक को तोड़ने के बाद यहाँ पर बहुत ही ध्यान से हमें ऊपर की साइड में एक स्लैब्स लगानी है। स्लैब लगाने के बाद अब यहाँ पर हमें एक ब्लॉक छोड़ने के बाद दूसरे ब्लॉक पर एक स्टोन ब्लॉक लगाना है। अब हमें साइन बोर्ड लेना है और साइन बोर्ड लेने के बाद एक साइन बोर्ड यहाँ पर लगाना है और एक साइन बोर्ड यहाँ और एक साइन बोर्ड यहाँ पर लगाना है। अब जो हमने यहाँ पर ये एक ब्लॉक लगाया है, इसके ऊपर हमें फेंस लेनी है और फेंस को लगाना है और इसको खोल देना है। अब इस ब्लॉक को यहाँ से तोड़ देना है। एक ब्लॉक हमें ये तोड़ना है और अब मुझे क्या करना है, होपर लेना है और होपर को यहाँ लगा देना है। अब हमें बाहर की साइड में आ जाना है और यहाँ पर हमें एक एक स्टोन ब्लॉक लगाना है तीन जगह पर। इसके बाद एक एक बाहर की साइड में। ओके, यहाँ पर ब्लॉक लगाने के बाद आपको यहाँ पर आना है और इस वाले स्टोन ब्लॉक को तोड़ देना है और जो हमने यहाँ पर होपर लगाया है इसको भी फिलहाल तोड़ देते हैं। इसके बाद इस वाले स्टोन ब्लॉक को हमें तोड़ना है और इस वाले ब्लॉक को भी हमें तोड़ना है। अब हमें चेस्ट लेनी है और चेस्ट लगा देनी है यहाँ पर। और अब हमें यहाँ पर दो बार क्लिक करने के बाद होपर को लेना है और होपर इस चेस्ट के ऊपर लगा देना है। यहाँ पर हमारा होपर कनेक्ट हो चुका है। चेस्ट को होपर से कनेक्ट करने के बाद एक फेंस हमें यहाँ पर लगा देनी है। अब वापस से हमें यहाँ पर किलिंग चैम्बर में आ जाना है और हमें यहाँ पर अब लावा बकेट और वाटर बकेट की ज़रूरत होगी और यहाँ पर लावा लगा देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको इन दोनों साइड से वाटर को डाल देना है। तो यहाँ पर हमारा किलिंग चैम्बर जो है वो रेडी हो चुका है। अब हमें क्या करना है, देखो इन विलेजर्स को जॉब देनी है। जॉब मैं पहले भी दे सकता था, लेकिन अगर मैं पहले इनको जॉब दे देता तो यहाँ पर बेवजह में आयरन गोलम स्पॉन होने लग जाते, क्योंकि हमारा किलिंग चैम्बर अब रेडी नहीं होता तो हम उसको चेस्ट में नहीं ला पाते। ओके, अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर इन सभी जगह पर फ्लैशिंग टेबल लगा दूंगा, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर।
तो यहाँ पर हमें इसी तरह से टोटल ट्वेंटी फ्लैशिंग टेबल लगानी होंगी। ओके, टोटल टेन फ्लैशिंग टेबल यहाँ पर हो चुकी हैं और टेन फ्लैशिंग टेबल इस साइड में हो चुकी हैं। तो हमने विलेजर्स को जॉब दे दी है और अब हमारे फार्म में आयरन गोलम स्पॉन होने लग जाएंगे। और आप देख सकते हैं जैसे ही हमने यहाँ पर इनको जॉब दी है कितनी फास्ट तरीके से आयरन गोलम स्पॉन हो रहे हैं। अब हमें चेक करना है कि जो आयरन गोलम हमारे फार्म में स्पॉन हो रहे हैं वो हम मरने के बाद हमारे जो हमने चेस्ट लगाई है वहाँ पर जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं। तो मैं यहाँ पर देखता हूँ कितने कुछ मतलब कि हमारा जो होपर है वो चेस्ट से कनेक्ट है या नहीं है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं तीन आयरन इंगट यहाँ पर हमारे आ चुके हैं। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।